सफल बने समर्थ बने पावन बने जिवन नीठी मुरली सुनके पाए सुख सघन आज का चिन्तन आज का चिन्तन ओम शांति गड मॉर्णी त्यार का सागर शिवाबा आज हम बच्चों को कह रहे हैं देह सईद सबकी याद भूल बाप जो है जैसा है उसे यह थार्त पहचान सुख को बिंदी समझ बिंदरूप से बाप को याद करो साथ में आज बाबा हम बच्चों को पूछ रहे हैं कौन सा ग्यान इस समय बाप से ही तुम्हे मिलता है और कोई दे नहीं सकते हैं कौन सा ग्यान बागते तुम श्त्री पुरुष साथ में रहते हैं ग्रेस्त विवार के संभाल करते हैं पवितर हो यह ग्यान अभी इस समय बाप तुम्हें देते हैं और कोई यह ग्यान दे नहीं सकता है तुम्हें दान तो पांच विकारों को करना है लेकिन मुख्य है काम जिस पर पुरी विजय पानी है सर्विश शक्तिमान बाप की याद और श्रीमत पर चलने से ही यह ताखत मिलती है बावा ने बहुत प्यारा ettी या दिए दुखियों पर रहम करो मा बाप हमारे दुखियों पर रहम करो मा बाप हमारे बच्चे जानते हैं जिनके सम्मक बाप बैठे हैं अब तुम बच्चों की बुद्धी का योग बेहत के बाप की तरफ है बुद्धी का योग अभी हद के बाप से तोड़ना है और बेहत के बाप से जोड़ना है क्योंकि माया भुला देती है, देह अभी मानी बना देती है, यह तुम बच्चों का पाट है, अभी तुम जानते हो, बाबा कलब कलब आते हैं, बाबा कैसा है, यह भी बुद्धी में धारन करना है, मनुष्य ने तो शिवलिंग का बड़ा चित्र बना दिया है, और सभी की चित्र तो ठीक है, जैसे ब्रह्मा, विश्णु और शंकर का चित्र भी ठीक है, मंदीरों में पूजे जाते हैं, परंतु परंपिता परमात्मा का नाम, रूप, देश, काल जो है, वो भूल जाते हैं चित्र भी भूल जाते हैं, अभी तुम बच्चों को समझाय जाता है कि आत्मा बिंदे रूप है, स्टार मिसल है, ब्रूकुटी के बीच में रहती है, बच्चे जानते हैं हम आत्मा है, शरीर की ब्रूकुटी के बीच में मुझा आत्मा का स्थान है, ये तो सब मानेंगे परमात्मा कहते हैं मैं भी बिंदी हूँ कहां कहां बहुत बड़ा लिंग भी रखते हैं ने तो बिंदी की पुजा कैसे हो सके पुजा तो ज़रूर बड़ी चीज़की होगी न तुम को अभी बिंदी रूप समझाया है इन बातों को मनुश्य तो समझ ना सके तुम बच्चों को भी पहले यह समझ नहीं थी अभी जब परिपक्व वस्ता हुई है तो समझते हो यह यथार्थ बात है अगर शुरूश लेकर बाबा भी समझाते है तो हम समझ नहीं सकते क्योंकि बिंदी कोई चीज तो नहीं है हम मानते नहीं बिंदी जो चीज यह उसको के लोग मानते नहीं है तो परंपरा से शिवलिंग कहा जाता यह फिर क्या है तो बाप समझाते हैं कि यह भी रंग है मैं जो तुम्हारा बाप हूँ मैं बिंदी हूँ तुम्हारा भी बिंद रूप है परंत पुजा आधी के लिए बड़ा शिवलिंग बनाते हैं क्योंकि बिंदी के तो पुजा हो ना सके आत्मा देखने में भी बड़ा मुश्किल आती है यह समझने की बड़ी गुह बात है आत्मा भी बिंदुरूप है इस छोटी सी आत्मा में चोरा सी जन्म का पाठ है एक सेकंड ना मिले दूसरे सेकंड से तो वागते हैं यह है बड़ाई है भी बहुत सहज लेकिन क्या है बड़ाई है यह बाप ही समझा सकते हैं कोई मनुश्य नहीं समझा सकते बरवर इतनी छोटी परंतु नाम कितना बड़ा रखते हैं ज्यान का सागर तुम कहते हो मनिश्य शिष्ठी वीजरूप चेतन्य है सत्य है अभिनाशी है कहते आते हैं परंतु किसी की बुद्धी में नहीं आता है वो क्या बस तु है गुण तो बहुत अथाग आते हैं अभी तुम बच्चे बाप के सम्मुक बेटे जान गे हो आत्माए तो सम्मुक ही है सव आत्माए ब्रदर्स ही हैं कितनी छोटी छोटी बिंदी है विचार करो मूलवत्तन का हम जो चित्र बनाते हैं उसमें बिंदुरूप ही दिखाते हैं जैसे स्टार्स आका स्तत्तों में उपर खड़े हैं बैसे ही महत्त्तों में भी हम ऐसे स्टार माफिक अपनी अपनी सेक्शन में खड़े होंगे जाड छोटी छोटी स्टार्स का बना हुआ है वहाँ से फिर आत्मा आती है शरीधारन करती है पाड़ बजाने के लिए कैसे नंबर बार आत्माय आती है ये सारी बुद्धी में चलनी चाहिए हर एक धर्म का सेक्षन अलग होगा बाब दर्ष्टान दे समझाते हैं बेनन ट्री का भी मिसाल समझाते हैं बिंदी बोहुत जगा चलती है तो बच्चों को हिंदी भासा में समझाना पड़ेगा परंतो परमात्मा भी हिंदी भासा में ही समझाते हैं क्योंकि हिंदी बोहुत जगा चलती है आज कल जहां ताहां इसका परचार करते हैं एक भासा होना तो मुश्किले कोई समझते हैं परमपिता परमात्मा तो सब भासा है जानते होंगे पर उन्तु ऐसा तो होना सके भैजिन के तन में आए जिन को जो भासा आता है वो ही बोलेंगे बेज और जाड का राज समझाना तो बहुत सहज है मनिश्य स्रिष्ठी का जाड बहुत धर्मों का है समझते भी है फलाना धर्म था तो फलाना धर्म नहीं था अभी छोटी छोटी धर्म निकलते हैं आगे तो नहीं थे न छोटी छोटी शोटी शक हैं तो अभी निकली है यह तुम बच्चे जानते हो और कोई नहीं जानते आत्मा और प्रमात्मा का बिंद रूप नहीं जानते अभी बावा ने तुम बच्चे को आकर समझाया तुम कहते हो बावा हम आपके बच्चे हैं कलब पहले भी आपसे मिले थे आपके बच्चे बने थे आप फिर से बने हैं किसलिए बरसा लने के लिए तो बाप कहते हैं तुम हमारे हो गोया एडप्ट की आमूख बंग्शावली बने तुम सब एडप्टेड हो बाबा कहते हैं बच्चे जानते हैं बावा की इस राज्यू की शिक्षा से हम बरवर क्या बनेंगे देवी देपता पदपाते हैं तुम पुरुशार्थ करते हो हम तो नर्से नाराणी ही बनेंगे बाप का बारिश जरूर बनेंगे तक नशिन बनेंगे ये संकल ड्रेक पुरुशार्थ करते हैं तो आज बावा हम बच्चों को धारणाव में कहते हैं दिल से बाप को याद कर जाइदाद की खुशी में रहना है पूरा पावन जरूर बनना है बीचार सागर मंधन करना है आत्मा कितनी छोटी है और उसमें कितना अभिनाशी पाट नुद्धा हुआ है बिंदु बन बिंदु बाप की याद में रहना है तो आज बावा हम बच्चों को बरदान दे रहे हैं सोई चाओ द्रिड संकल्प से एक देकर पदम लेने वाले चतुर सुजान भावावा चतुर सुजान भच्चे मिट्टी से भरे हुए सुखे चाओल देकर एक का पदम गुणा भाग्य बना लेते हैं सिर्फ चाओल देते हैं और रीटर्ण में सर्व शक्तियां सर्व खजाने चतिर प्रकार से भी ज़्यादा वेराइटी लेजे लेते हैं परन्तु कई बच्चे भोवी देने के समय सुधामा के मिसल कच्छ मत बगल में छिपा कर रखते हैं बाव खेंच कर ले सकते हैं लेकिन खेंच कर लिया तो उसका रीटर्ण इतरा नहीं मिलेगा इसलिए सोईच्छा और दुड़ संकल्ब से एक देकर पदम लेना यही चतुराई है इस देने में ही कल्यान है तो बाव आज हम बच्चो को स्लोगान दे रहे हैं शक्षी बन न्यारे होकर हर खेल को देखने वाले ही शक्षी दिष्टा है तो आज की मुरली का नुसर हम सो मान लेंगे में दुड़ संकल्धारी चतुर्श जानात्मा हूँ मुरली को और गहरी रिती से चिन्धन करते हुए निरंतर सर्वशक्तिवान परमपिता परमात्मा को अनुभव करना है कि परम सितारा सदा मेरे मस्तक के उपर है चत्रचाय के रूप में मुश कुराते रहे आगे बढ़ते रहे पुरुशार्थ करते रहे खुश रहे स्वस्त रहे मस्त रहे ओम शान्ति